हेलो दोस्तों आपका स्वाधत है मेरे चानल में तो दोस्तों क्या भी इस्किन एजिंग की प्रब्लम से परिशान है इस्किन एजिंग की समस्या को रोखने के लिए कुछ पोशक तत्वे बहुत जरूरी माने जाते हैं जो कई तरह के खाद पिदालतों के जरी शरीर को प्रा एक्सिडेंट होता है जिसमें सेलूलर प्रोटक्टिव प्रोपर्टीज होती है यह पोशक तत्वे तवच्छा से जुड़ी कई समस्या को कम करने में मदद करता है और हल्दी इसका एक बहुत बहुत बहुतर सोर्स माना जाता है विटामिन डी एक एंटी एजिंग पोशक करता है अब बात करते हैं जीन्ग के परते कि इजिंग के बहुत फायदेमंद होता है क्योंकि पोशक तद्व के मदसे तवचा पर रिंकल नहीं बनता है और एजिंग की प्रतिप्रिया भी धीमी होती है तो अब बात करते हैं विटामिन B3 की तवचा के लिए विटामिन B3 एक बहुत ही फायदेमन्द पोशक तद्व होता है यह विटामिन स्किन सेल्स में जरूरी एंजाइम को बढ़ाता है जिससे तवचा पर एजिंग की प्रतिया धीमी हो जाती है तो दोस्तों अब बात करते हैं विटामिन E की विटामिन E कई सारे कंपाउंड का एक ग्रूप होता है जिससे टोफो फोरेल भी कहा जाता है विटामिन E तवचक बहुत ही फायदेमंद होता है जो पिग्मेंटेशन और एजिंग के कारण होने वाली समस्याओं से तवचा को बचाता है अब बात करते हैं विटामिन C की विटामिन C बॉड़ी की इम्म्यून पावर को बढ़ाता है इसके साथ ही ये तवचक लिए बहुत ही फायदेमंद होता है विटामिन C सरीयर में कोलेजन का उपादन बढ़ाता है जत्वचा पर बढ़ती उम्मर के लक्षोड को कम करता है तो दोस्तों इन सारे पूशक तद्वों की मदद से आप स्कीन एजिंग की समस्या से अराम पा सकते हैं आपको हमारी जानकारी कैसी लगी अगर अच शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग प्लीज सपोर्ट